नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत करती हूँ अपने YouTube channel exam study SP में। दोस्तों, आज मैं आप लोग के लिए एक वीडियो लेके आई हूँ जो कि इस वीडियो में ऐसा टॉपिक है जो एग्ज़ाम में बार बार पूछे जाते हैं और एग्ज़ाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू से अंत तक देखते रहें और लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है बरगा ऑपरेशन। बरगा ऑपरेशन है क्या? बरगा का अर्थ होता है हताश, निराशा और ऑपरेशन का अर्थ होता है संचालन या प्रचलन। 1977 में वामदलों की सत्ता में आने के बाद से, जो 1977 में है, उस समय कम्युनिस्ट पार्टी और सहयोगी ताकतों के आने के बाद से पश्चिम बंगाल में 1978 से ऑपरेशन बरगा एक प्रमुख कार्यक्रम रहा है। उसके बाद से जो है 1977 के बाद से पश्चिम बंगाल में 1978 से ऑपरेशन बरगा एक प्रमुख कार्यक्रम रहा है। उस समय ग्रामीण जनता को भूमि संबंधी समस्याओं, भूख, ऋण सुविधाओं का अभाव, बेरोजगारी और पट्टों की असुरक्षा जैसी परेशानियों से मुक्त कराने के लिए कदम उठाए गए थे। और उस समय क्या था, ग्रामीण जनता में भूमि संबंधी समस्याएं, भूख, ऋण सुविधाओं का अभाव और पट्टों की असुरक्षा जैसी बहुत सारी परेशानियां थी और इन परेशानियों से मुक्त होने के लिए कदम उठाए गए थे। इस ऑपरेशन का एक प्रमुख पहलू बरगदारों का पंजीकरण था और इस ऑपरेशन का जो प्रमुख पहलू था वो था बरगदारों का पंजीकरण करना। बरगादार आर्थिक, राजनीतिक और यहाँ तक कि सामाजिक रूप से भी जमींदारों के साथ बंधे हुए थे। जो बरगादार थे वे आर्थिक, राजना, राजनीतिक और यहाँ तक कि सामाजिक रूप से उनके साथ बंधे हुए थे। वे बर जमींदार जो थे वे अपने निजी कार्यों के लिए उन्हें अपने अधीन बांध के रखे हुए थे। इच्छा पर काश्तकारी और अस्थायी स्थिति ने उन्हें बेदखल होने के भय के साथ जीने के लिए बाध्य किया था। उन्हें हमेशा डर रहता था, भय रहता था कि हम जिस ज़मीन में खेती कर रहे हैं हमें उस ज़मीन से बेदखल ना किया जाए और इसलिए उन्हें ज़मींदारों की ताकत के अधीन बनाया गया। काश्तकार संगठनों को पहले इस संबंध को तोड़ना था। काश्तकार जो थे उनको पहले इस दोनों के जमींदार और बरगदार के बीच में जो संबंध था उसको तोड़ना था और फिर पंजीकरण कर के बाद और फिर पंजीकरण के बाद बरगदारों को पुरानी शक्ति समूहों जैसे बरगदार भूस्वामियों द्वारा किए गए किसी भी हमले से सुरक्षा प्रदान करना था और इस तरह से उन्हें अपने भूमि से सुरक्षा प्रदान करना था।